नमस्कार, PCS Inshorts में आपका स्वागत है। हमारा आज का विषय है खबरों में मुल्ला पेरियार बांध। इस विषय पर आज मैं हूं आपके साथ नितिन त्रिपाठी। तो चलिए जानते हैं ये हालिया खबर में क्यों है। हाल ही में मुल्ला पेरियार बांध का जलस्तर बढ़कर 137.50 फीट हो गया है। आपको बता दें कि 125 वर्ष से अधिक पुराने इस बांध की अधिकतम भंडारण सीमा 142 फीट है और इसमें वर्तमान जल प्रवाह 12,000 क्यूसेक है। मुल्ला पेरियार बांध के बारे में जानते हैं। यह बांध केरल के इडुक्की जिले में मुल्लियारा और पेरियार नदियों के संगम पर स्थित है। यह बांध केरल में स्थित है, लेकिन इसका संचालन तमिलनाडु सरकार द्वारा किया जाता है। यह बांध तमिलनाडु के मंदिर शहर मदुरई के पानी की जरूरतों को पूरा करने के लिए बनाया गया था। ब्रिटिश शासन के दौरान किए गए 999 साल के लीज समझौते के अनुसार परिचालन अधिकार तमिलनाडु को सौंप दिया गया था। इस बांध की ऊंचाई 53.66 मीटर और लंबाई 365.85 मीटर है। यह बांध 155 फीट ऊंचा और 1200 फीट लंबा है। इसका निर्माण 1887 में शुरू हुआ, जो 1895 में पूरा हुआ। इससे पहले यहां स्थित बांध, जो British Corps of Royal Engineers द्वारा बनाया गया था, बाढ़ से बह गया था। इसके बाद 1895 में एक दूसरा पत्थर का बांध बनाया गया था। इस बांध का उद्देश्य पश्चिम की ओर बहने वाली पेरियार नदी के पानी को पूर्व की ओर तमिलनाडु के थेनी, मदुरई, शिवगंगा और रामनाथपुरम जिलों के शुष्क वर्षा छाया क्षेत्रों की ओर मोड़ना था। गौरतलब है कि यह बांध केरल और तमिलनाडु के बीच हमेशा विवाद का विषय रहा है। तो चलिए अब समझते हैं कि विवाद क्या है। वर्ष 1979 के अंत में बांध की संरचनात्मक स्थिरता पर केरल और तमिलनाडु के बीच विवाद उत्पन्न हो गया। विवाद के बाद केंद्रीय जल आयोग के तत्कालीन अध्यक्ष केसी थॉमस की अध्यक्षता में एक त्रिपक्षीय बैठक की गई। इसमें यह निर्णय लिया गया कि जल स्तर को 152 फीट के पूर्ण जलाशय स्तर के मुकाबले 136 फीट तक कम किया जा सकता है, ताकि तमिलनाडु सुदृढ़ीकरण के उपाय कर सके। वर्ष 2006 और वर्ष 2014 में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि जल स्तर 142 फीट तक बढ़ाया जाए, जिस स्तर तक तमिलनाडु ने पिछले वर्ष यानी कि 2021 में भी पानी जमा किया था।
वर्ष 2014 में न्यायालय के फैसले ने पर्यवेक्षी समिति के गठन एवं तमिलनाडु द्वारा शेष कार्य को पूरा करने का भी प्रावधान किया, लेकिन हाल ही के वर्षों में केरल में भूस्खलन के साथ बांध को लेकर मुकदमों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। हालांकि बांध स्थल के आसपास भूस्खलन की कोई रिपोर्ट नहीं मिली थी, किंतु राज्य के अन्य हिस्सों में हुई घटनाओं ने बांध के खिलाफ एक नए अभियान की शुरुआत की है। केरल सरकार ने प्रस्तावित किया कि मौजूदा बांध को बंद कर दिया जाए और एक नया बनाया जाए। ये विकल्प तमिलनाडु को पूरी तरह से स्वीकार्य नहीं है, जो शेष सुदृढ़ीकरण कार्य को पूरा करना चाहता है और जलस्तर को 152 फीट तक बहाल करना चाहता है। चलिए अब जानते हैं पेरियार नदी के बारे में। पेरियार नदी 244 किलोमीटर की लंबाई के साथ केरल राज्य की सबसे लंबी नदी है। यह तमिलनाडु में पश्चिमी घाट की शिवगिरी पहाड़ियों से निकलती है और पेरियार राष्ट्रीय उद्यान से होकर बहती है। इसे केरल की जीवन रेखा के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि यह राज्य के कुछ बारहमासी नदियों में से एक है। इसकी मुख्य सहायक नदियां मुथिरापुक्षा, मुल्लायार, चेरुथोनी और परेंजनकुट्टी है। चलिए नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। मुल्ला पेरियार बांध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. यह बांध केरल के इडुक्की जिले में मुल्लियार और पेरियार नदियों के संगम पर स्थित है। 2. इस बांध को लेकर केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच विवाद बना हुआ है। उपयुक्त में से कौन सा है कौन से कथन सही है? ए केवल 1, बी केवल 2, सी 1 और 2 दोनों, डी ना तो 1 और ना ही 2। इसका सही उत्तर कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए विषय के साथ अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।